दुनिया रंग बिरंगी रे बाबा। आ, कल की घटना के बारे में आपने सुना होगा, हो सकता है ना भी सुना हो, है ना? क्योंकि भारतीय मीडिया जो है वो बहुत ज़्यादा इन चीज़ों की चर्चा नहीं करता है। ये बहुत बड़े ट्रेंड्स हैं और इन पर ध्यान देना चाहिए, है ना? और <clears throat> जो है असली न्यूज़ यही सब है, है ना? बाकी जो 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 कई देशों में जो नेता नेता आपस में बकैती करते रहते हैं, उसके बारे में जो है बहुत ज़्यादा बात करने से कोई लाभ नहीं होगा। तो कल की घटना के बारे में आपको बताता हूँ। कल जो घटना हुई है वो ये है कि lebanon जो है पश्चिम एशिया में एक देश है और lebanon में जो है वो ईरान के समर्थित हिजबुल्लाह नाम का एक संगठन है, जिसका जिसका वहाँ पर शासन है। एक तरह से पूरा शासन वही संभालता है और हिजबुल्लाह जो है वो इजराइल के पड़ोसी है। lebanon और इसराइल की सीमा मिलती है और हिजबुल्लाह और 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 इसराइल के बीच में जो है रॉकेट्स का आदान प्रदान काफ़ी हुआ है है ना? और पहले भी होता रहा है और अभी भी जो है ईरान का सबसे जो ताकतवर संगठन है वो हिजबुल्लाह है और हिजबुल्लाह जो है वो काफ़ी इस बारे में बार बार धमकी भी दे, देता रहा है। तो कल की घटना ये हुई है कि जो भी हिजबुल्लाह के लड़ाके थे ढेरों संभवतः जो है वो इजरायली जो टेक्नोलॉजी है उसको जानते हुए, उसको समझते हुए उन्होंने मोबाइल के बदले जो है उन्होंने पेजर जो है पहले चलता था पेजर 2010 के पहले जो है वो पेजर होता था, है ना? पेजर में जो है आप हल्का फुल्का कुछ मैसेज कर देंगे तो आपको वो बीप करेगा और आप उसको उठा के देखेंगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा कि कहीं किससे संदेश आया है और क्या हुआ है, कैसा हुआ। तो पेजर जो है वो अपेक्षाकृत अपेक्षाकृत जो है वो एक कम कम आधुनिक तकनीक मानी जाती है और एक सिंपल टेक्निक मानी जाती है। तो इसके ज़रिए होता यह है कि मोबाइल का जो जो सिस्टम है उसको बाईपास करके जो है पेजर के ज़रिए जो है एक दूसरे संपर्क में रहने का प्रयास जो है वो कहीं ना कहीं ये हिजबुल्लाह के लड़ाके कर रहे थे, ये सूचना अब मिल रही है। लेकिन ये जो हिजबुल्लाह के लड़ाके थे ये जो हैं इन्होंने अपेक्षा नहीं की होगी कि जिस पेजर को अपने जेब में लेकर घूम रहे हैं वो दरअसल एक बम है। और अचानक जो है वो साढ़े तीन बजे के आसपास जो लोकल टाइम है वहाँ पर जो है इनका पेजर बजा और इन्होंने जो है जो है उस पेजर को अपने जेब से निकाल करके अपने चेहरे के नज़दीक ले गए और उसके बाद जो है धमाका हुआ। धमाके में जो है कईयों कईयों के जो है हाथ की उंगलियाँ या हाथ को काफ़ी नुकसान पहुँचा है। कईयों के पेट में जो है, क्योंकि अगर वो पेट के नज़दीक होगा तो पेट में जो है कुछ घाव हो गया है। और मतलब ये माना जा रहा है कि तकरीबन जो है ये पेजर्स एक साथ जो है फटे हैं और जो है इनको रिमोटली रिमोटली डेटोनेट किया गया है और इसके कारण जो है वो तकरीबन 2800 2800 से 3000 जो लड़ाके हैं या हिजबुल्लाह से जुड़े लोग हैं जिनके पास ये पेजर की व्यवस्था रही होगी, वो जो है अट्ठाईस सौ की संख्या में जो है उनको भारी जो है चोट लगी है। काफ़ी जो है वो उनको उनको कईयों के जो है वो हो सकता है कि वो हैंडीकैप हो गए हों। और तकरीबन नौ लोग जो हैं, नौ से दस लोगों के मरने की खबर आ रही है है ना? तो ये एक एक नए तरीके का युद्ध है, एक नए तरीके का जो है एक हमला था, जिसके बारे में काफ़ी व्यापक चर्चा हो रही है। भारत में इसके बारे में चर्चा हो रही है कि नहीं, ये नहीं मालूम है। ये भी सुनने में आ रहा है कि ईरान से जुड़े कुछ लोग जो lebanon में थे और ईरान से जुड़े कुछ जो सीनियर अधिकारी जो lebanon में थे, वो भी पेजर के साथ पेजर को लेकर जा रहे थे, वो भी जो है निशाने पे आ गए हैं और उनको भी चोट लगी है, ऐसे वैसा भी सुनने में आया है। तो अब इसके बारे में चर्चा ये हो रही है कि भाई ये कैसे हुआ, कैसे इसको इसको किया गया। तो जो है इसके बारे में जो है बात ये निकल के आ रही है कि पेजर जो है वो इलेक्ट्रॉनिक आइटम है और उसको ताइवान से जो है, ताइवान और चीन जो है वो बड़े पैमाने पर जो है इसको बनाते हैं इलेक्ट्रॉनिक आइटम को। तो मांग के हिसाब से जो है वो ताइवान में ताइवान का जो है खे, खेप है पेजर्स का, उसको वो जो है आ रहा था। कहाँ आ रहा था इसके बारे में जानकारी नहीं है। ईरान हो सकता है आ रहा हो, हो सकता है lebanon आ रहा हो, हो सकता है कि और भी किसी पश्चिमी एशिया देश में हो। लेकिन ये माना जाता है कि एक खेप को जो है वो इजरायली अधिकारियों ने जो है उसको जो है इंटरसेप्ट किया और इंटरसेप्ट करने के बाद में जो है वो सारे जो पेजर्स थे, जो पूरा खेप थी, जो पूरा कंसाइनमेंट था, वो सबको उन्होंने जो है उसको उन्होंने दोबारा से जो है ये करके उसको पेजर्स को खोल करके और उसमें जो है कुछ एक्सप्लोजिव लगा करके बैटरी के साथ और उसमें ट्रिगर सिस्टम जो है लगा दिया, जिससे कि जो है रिमोटली भी उसको एक साथ डेटोनेट किया जा सके। इसके बाद में ये पेजर्स जो है वो इनको जो है वो आ, आ, जो है इनको इनको वापस पैक करके जो है वो भिजवा दिया गया और ये जो है वो बट गए। मतलब ये जो है मतलब हिजबुल्लाह के लोगों के बीच में बट गए और उसके बाद में जो है जब धमाका करना था तो अब इसराइल ने तय किया और धमाका हुआ। ये माना जा रहा है कि अभी तक इसराइल की तरफ से कोई आधिकारिक बयान इस मुद्दे पर नहीं आया है, लेकिन जब वो चुप है तो इसका मतलब यही माना जा रहा है कि जो है कहीं ना कहीं उनका उनका संलिप्तता ज़रूर है। आ, तो 2800 लोगों को जो है एक पेजर उनके जो उनके जेब में जो पेजर है उसके ज़रिए जो है आ, उनके ज़रिए जो है वो निशाना बनाया गया है। नौ लोग मारे गए हैं और कई जो हैं वो हो सकता है कि आजीवन के लिए हैंडीकैप हो गए होंगे, है ना। तो ये बड़ा हमला है और ये दिखाता है कि टेक्नोलॉजी जो है वो जितनी उन्नत हो रही है, टेक्नोलॉजी जो है वो जितना जो है वो आ, हमको अपने ऊपर निर्भर बना रही है, उतना ही टेक्नोलॉजी जो है वो हमको हमको आ, साफ भी कर सकती है, हमको हमको घातक भी हम, हमको जो है उड़ा भी सकती है।
तो जैसा कि एक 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 तो मैंने इसको देखने के कई सारे पहलू हो सकते हैं, देखने के कई तरीके हो सकते हैं। एक तो एक तो तरीका यही है कि भाई इसराइल ने कैसे सोचा इस बात को और इसको जो है उसने कर दिखाया और अब बाकी दुनिया की इंटेलिजेंस एजेंसीज जो हैं वो भी इसको ज़रूर ध्यान में रखेंगी और दुनिया भर के लिए खतरा बढ़ गया क्योंकि दुनिया भर में जो है कई सारे सिक्योरिटी एजेंसीज और दुनिया भर में कई सारे जो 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 सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट है उनको अब ख्याल रखना पड़ेगा कि उनके पास ऐसे कौन कौन से डिवाइस है और वो कौन कौन सी डिवाइस जो है वो कहाँ कहाँ से आ रही है। अगर बाहर से दूसरे देश से आ रही है तो उसमें क्या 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 उसमें गड़बड़ हो, हो, हो सकती है है ना? इसके बारे में भी उनको अब ख्याल रखना पड़ेगा। तो अगर 2800 या 300 लोग अगर घायल हुए हैं तो निश्चित तौर पर जो है इतनी बड़ी संख्या में पेजर में जो है वो विस्फोटक सामग्री लगा करके बांटा गया था। और ये अपने आप में एक और ये खुफिया कार्रवाई थी तो इसका मतलब है कि ये काफ़ी खुफिया ढंग से किया किया गया है। तो ये भी माना जा सकता है कि जो है अगर एक दो या पाँच या दस लोगों को अगर निशाना बनाना हो तो दुनिया भर की इंटेलिजेंस एजेंसीज के सामने जो है अब ये बड़ा आसान हो गया है है ना? अब वो इस तरीके पर गौर करेंगे और इस तरीके को वो अपना भी सकते हैं और किसी को मालूम नहीं पड़ेगा कि दरअसल हुआ क्या। आ, फिर जो बात निकल के आती है वो ये कि लोकल मैन्युफैक्चरिंग यानी कि अब जो ये ये जो पेजर वाला खतरा जो है, एक तो ये कि मोबाइल आप इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं क्योंकि मोबाइल के बारे में आपको मालूमात नहीं है कि वो मोबाइल जो है वो कहाँ कहाँ से कैसे कैसे आपकी जानकारी जो है वो पूरे दुनिया में मुहैया करा रहा है। तो इसलिए मोबाइल को उन्होंने इस्तेमाल नहीं करते थे। पेजर को इस्तेमाल करते थे क्योंकि वो जो है अपेक्षाकृत एक कम उन्नत तकनीक मानी जाएगी, लेस सोफिस्टिकेटेड टेक्नोलॉजी मानी जाएगी। तो पेजर के ज़रिए जो है संपर्क में रहना और पेजर के ज़रिए जो है वो सूचना का आदान प्रदान जो है वो आसानी से होता रहा होगा। लेकिन अब वो पेजर भी जो है वो खतरा बन गया और अब जो है उनको देखना पड़ेगा कि अब कैसे सूचना तंत्र विकसित किया जाए। तो इससे ये मालूम पड़ता है कि दुनिया भर के देशों में जो है ये होड़ बढ़ेगी, दुनिया भर के देशों में ये होड़ बढ़ेगी कि जो भी चीज़ हम इस्तेमाल कर रहे हैं और हमारे नेता इस्तेमाल कर रहे हैं, वो सारी चीज़ें जो हैं अपनी सुरक्षा के लिए हो, चाहे संचार के लिए हो, चाहे वो हो, ये सारी चीज़ें जो है वो देश में ही बने, है ना? देश में बने जिससे कि जो है उनको अच्छी तरह से जांचा परखा जा सके और उस पर उसकी क्वालिटी, उसके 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 जो भी उसमें जो सामग्री जा रही है उसको बनाने में, उस पर पूरा नियंत्रण रहे, है ना? उसके बारे में गारंटी ली जा सके। अगर बाहर से कोई चीज़ आ रही है तो हमको नहीं मालूम है कि बाहर से वो चीज़ जो है वो किसके लिए क्या भेजा गया है, है ना? तो ये मैंने आप कभी नहीं इसके बारे में निश्चिंत रह सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी एक सबक है कि लोकल मैन्युफैक्चरिंग जो है अब इसको इस पर भरोसा करना है। और ये बड़े एक एक एक, एक विरोधाभासी बात है कि दो दो हज़ार के दो हज़ार के साल में या निन्यानवे अट्ठानवे से लेकर के 2000 से लेकर 2005 तक जो है एक अलग ही एक अलग ही मतलब एक एक अलग ही खुमार में थी दुनिया, है ना? उस समय दुनिया में जो है वो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का चर्चा होती थी और कहते थे कि भाई दुनिया जो है वो एक गाँव बन चुकी है और सभी लोग जो हैं वो जो हैं वो एक गाँव है और अब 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 देशों का उतना महत्व नहीं रह गया है या राष्ट्रीय सरकारों का उतना महत्व नहीं रह गया है। और दुनिया में हम सब एक दूसरे पर निर्भर हैं और जहाँ पर जो बनता है वो दूसरे को मुहैया कराना है और व्यापार करना है और जो है टेक्नोलॉजी का जब होगा तब आदान प्रदान किया जाएगा, है ना? और उसके बाद जो है वो जो खुमार चला, उसके बाद जो है चीन एक बहुत बड़ा उत्पादन केंद्र बन गया। बाकी देश जो है वो सोचते ही रह गए कि हमको उत्पादन करना है कि नहीं करना है, कि करना है कि नहीं करना है, ऊहा पोह में लगे रह गए, है ना? वो जन सुनवाई और इसके बारे में बात करते रह गए, वो जल जंगल ज़मीन बचाते रह गए कि और और जो है वो बाहर से जो है वो वो जो कोयला और तेल मंगा कर जलाते रह गए, है ना? लेकिन इस बीच में जो है वो इस पूरे सिस्टम का फ़ायदा उठाया जो जो चीन ने और वो बड़ा जो है वो बन गया जो है उत्पादन का केंद्र, दुनिया का मैन्युफैक्चरिंग हब बन गया, दुनिया का फैक्ट्री बन गया। तो आज तो वो पैसा कमा रहा है, लेकिन अब सोचने वाली बात यह है कि ये जो घटना हुई है तो अब दुनिया भर के सरकारों में ये होड़ बनेगी कि भाई जो वही चीज़ इस्तेमाल करना है जिसके बारे में हम आश्वस्त हों या जिसके बारे में हम छानबीन कर सकें या जो चीज़ हमारे घर में, हमारे देश में बनी हो, है ना? तो अब जो है टेक्नोलॉजी का एक नया रूप सामने आ रहा है, है ना? टेक्नोलॉजी का नया रूप सामने आ रहा है और ये देखिए, ये जो है मतलब आपको ये समाचार क्यों है? ये समाचार इसलिए है क्योंकि जो है ये एक और कारण हो गया कि दुनिया भर में जो है अब लोग भरोसेमंद दोस्तों पर ही भरोसा करेंगे, है ना? जो है मोबाइल हो या जो है ऐसी चीज़ें हो, इससे कभी भी कहीं भी किसी को भी निशाना बनाया जा सकता है। अभी दुनिया को मालूम पड़ गया है कि रिमोट डेटोनेशन कैसे होता है और दुनिया में जो है वो आम तौर से सूचना तंत्र के लिए जो है जो सामग्री इस्तेमाल की जाती है उसका इस्तेमाल करके जो है किसी को भी निशाना बनाया जा सकता है, है ना? पहले तो उसका ये था कि पहले तो उसका लोकेशन आपको मालूम पड़ जाता था, अब ये भी है कि वो जो सामग्री है वही फट जाती है और वो उसका नुकसान होता है। तो अब ये तो हो गई बात कि अब दुनिया भर में जो है सभी लोग डरेंगे, जो भी सत्ता में है, कमज़ोर देशों के, निम्न आय वर्ग देशों के जो हैं, मध्यम आय वर्ग देशों के, उनके अंदर काफ़ी डर बैठ गया है कि भाई वो किसके निशाने पर हैं और क्या चीज़ उनके आसपास जो है वो फट जाएगी, वो कोई नहीं जानता है। तो ये जो है दुनिया भर में आशंका और भरोसे की कमी पैदा करता है और जो ग्लोबलाइजेशन है, जो वैश्वीकरण का जो कॉन्सेप्ट था, उसको धक्का पहुँचता है इससे और कहीं ना कहीं जो है अब भरोसा करना जो है वो मुश्किल हो जाएगा लोगों के लिए। और कौन सी चीज़, कौन सी आज के ज़माने में आप पहले की तरह जो है वो पुराना ढंग का टेलीफोन जो था, जो चोगा वाला और जिसमें आप नंबर घुमाते थे, वो तो आप कर नहीं सकते, है ना? वहाँ तक तो जा नहीं सकते, आपको सूचना से जुड़े रहना है और अपने काडर को भी जोड़ के रखना है, अपने लोगों को भी जोड़ के रखना है और आपको सूचना तंत्र में जो है अग्रणी रहना है। अब सूचना तंत्र आपके पास जो विकसित हो रहा है, जो टेक्नोलॉजी विकसित हो रही है, वो आपको घातक बन जा रहा है, तो आप करेंगे क्या? आप करेंगे क्या, है ना? तो वो जो अ अ, वो जो 90 के दशक में एक फ़िल्म आई थी मैंने प्यार किया, उसमें जो है गाना था कबूतर जा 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 और पहले प्यार की पहली चिट्ठी साजन को दे आ। तो वो जो कबूतरों का इस्तेमाल करेंगे क्या कि बाज़ों का इस्तेमाल करेंगे, गिद्धों का इस्तेमाल करेंगे, ये जो है वास्तविक समस्या है, वास्तविक प्रश्न है, जिससे सभी दुनिया के देशों को, सभी नेताओं को जो है जूझना पड़ेगा कि भाई आप किसके खिलाफ क्या बोल रहे हैं और उसके बाद में जो है कौन आपको निशाने पर ले सकता है और कैसे ले सकता है। तो ये एक बड़ी बात हो गई और ये टेक्नोलॉजी जो है वो ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसके बारे में जो है वो सिर्फ़ देश ही नहीं बल्कि जो जो बड़ी कंपनियाँ हैं और जो ऐसे जो आतंकी संगठन है वो भी इसके बारे में ज़रूर रुचि रखेंगे कि भाई ये क्या टेक्नोलॉजी है, ये हमको भी सीखनी है, हमको भी किसी को निशाना बनाना होगा तो ऐसे बना सकेंगे, है ना? तो ये जो है एक नया एक इसको अंग्रेज़ी में कहते हैं पेंडोरास बॉक्स, एक नया जो है एक एक मोर्चा खुल गया है। पूरे दुनिया के सिक्योरिटी एजेंसीज को और पूरी दुनिया के जो ये हैं उनको सबको सबको ध्यान रखना पड़ेगा कि ये टेक्नोलॉजी जो है वो ये जो तकनीक है, ये जो किया गया है, जो मोडस ऑपरेंडाई है, इससे जो है कैसे बचें और कैसे दूसरों को हम इसमें इसको इसमें लपेटें, है ना? तो ये दुनिया अब ज़्यादा असुरक्षित हो गई है, ऐसा मानना एक तरह से लॉजिकल यही है कि दुनिया पहले से ज़्यादा असुरक्षित हो गई है और जैसे जैसे जो है जैसे खाने-पीने के मामले में ऐसा होता है कि भाई अगर मालूम पड़ जाए कि भाई खाने में जो है जैसे आजकल समाचार आते हैं कि कहीं पर कोई खाने के लिए गया होटल में और वहाँ पर जो है होटल में जो है वो कुछ अ, कुछ कीड़ा-फतिंगा निकल गया, कुछ छिपकली तलचट्टा निकल गया खाने में, तो जो है वो काफ़ी उसका न्यूज़ वायरल हो जाता है और उसके बाद में जो है लोग लोगों के अंदर एक हतोत्साह हो जाते हैं कि भाई अब होटल और ढाबे में नहीं खाना है, वो घर का बना खाना खाना है, जो भी है शुद्ध रूप से कम से कम खाएँगे, भले स्वाद उतना ना आए, है ना? तो वैसे ही जो है जो दुनिया भर में टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है, दुनिया भर में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बढ़ते जा रहा है और दुनिया भर में जो है मशीनों का जो है उत्पाद बढ़ते जा रहा है। लेकिन अब जो ऐसी घटनाएँ हुई हैं तो इसके बाद जो है ये माना जाना चाहिए कि जो है दुनिया भर में जो सबसे जो ताकतवर लोग हैं और दुनिया भर में जो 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 मध्यम टेक्नोलॉजी के लोग हैं, वो सभी लोग जो हैं वो इन तरीकों को आज़माना और इन तरीकों को समझना रखेंगे। कौन किसको आगे कैसे निशाना बनाता है वो देखने वाली बात होगी, लेकिन एक नया मोर्चा खुल गया है और चुनौतियाँ समाज में बढ़ गई हैं।